नमस्कार, din bhar ki badi खबरों में आपका स्वागत है। मैं हूं परवीन शेख। इस बुलेटिन की बड़ी खबरों पर चर्चा से पहले आइए देखते हैं सुर्खियां। स्वाधीनता दिवस की पूर्व संध्या पर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने किया राष्ट्र को संबोधित। देश के लोकतंत्र की मजबूती पर दिया जोर। राष्ट्रपति बनने के बाद मुर्मू ने पहली बार राष्ट्र को किया है संबोधित। पिछहत्तरवें स्वाधीनता दिवस पर दिल्ली की सुरक्षा हुई सख्त। चप्पे चप्पे पर सुरक्षा बलों की नजर। कई रास्ते किए गए बंद। कल 15 अगस्त को लाल किले से देश को संबोधित करेंगे पीएम मोदी। महाराष्ट्र के सीएम एकनाथ शिंदे ने मंत्रिमंडल सहयोगियों के बीच किया विभागों का बंटवारा। शहरी विकास मंत्रालय खुद देखेंगे शिंदे, गृह और वित्त मंत्रालय देवेंद्र फडणवीस के हवाले। गोवा फॉरवर्ड पार्टी ने बीजेपी पर लगाया गंभीर आरोप। पार्टी अध्यक्ष विजय सरदेसाई ने कहा, गोवा में भाजपा बहुमत जुटाने के लिए जनादेश का कर रही है अपमान। तो ये थी सुर्खियां। आइए अब बढ़ते हैं आगे। आज की सबसे बड़ी खबर जुड़ी है विभाजन विभीषिका पर हो रही सियासत से। देश की सत्ता पर काबिज बीजेपी अपने राजनीतिक फायदे के लिए किसी भी हद तक जा सकती है और इसके लिए उसने हथियार बनाया है देश के शहीदों को, जिस पर कांग्रेस ने करारा जवाब दिया है। इस खबर पर करेंगे विस्तार से चर्चा। बात होगी तिरंगा अभियान में बीजेपी ने कैसे किया राष्ट्रीय ध्वज का अपमान, बिहार मंत्रिमंडल विस्तार में क्या है लालू यादव की भूमिका, ये भी बताएंगे हम। साथ ही बात करेंगे ईवीएम के खिलाफ एकजुट होते विपक्ष की। इसके अलावा और भी कई बड़ी खबरों से हम आपको करवाएंगे रूबरू। तो बढ़ते हैं आगे आज की सबसे बड़ी खबर की ओर। देश आजादी का पिछहत्तरवां अमृत महोत्सव मना रहा है। पीएम की अपील पर हर घर तिरंगा अभियान चल रहा है। इस अमृत महोत्सव के बीच 14 अगस्त को विभाजन विभीषिका दिवस का भी आयोजन किया गया। 14 अगस्त को विभाजन विभीषिका के रूप में मनाने का ऐलान 2021 में पीएम मोदी ने किया और पिछले साल आज ही के दिन इसे मनाया गया। लेकिन अब इसको लेकर मोदी सरकार सवालों के घेरे में है। आजादी के पिछहत्तरवें अमृत महोत्सव से ठीक एक दिन पहले विभाजन के दर्द को याद दिलाया जा रहा है। 14 अगस्त को देश ने विभाजन विभीषिका के रूप में याद किया। मोदी सरकार ने पिछले साल ही 14 अगस्त को विभाजन विभीषिका दिवस के रूप में मनाने की शुरुआत की। वैसे मोदी सरकार के इस ऐलान पर तब भी विपक्ष ने आपत्ति जताई थी, लेकिन अपने पीएम ने विपक्ष की बात को अनसुना कर दिया, जिसे लेकर आज कांग्रेस ने बीजेपी को घेरा है। कांग्रेस महासचिव जयराम रमेश ने ट्वीट किया, देश को बांटने के लिए आधुनिक दौर के सावरकर और जिन्ना का प्रयास आज भी जारी है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस गांधी, नेहरू, पटेल और अन्य नेताओं की विरासत को आगे बढ़ाते हुए राष्ट्र को एकजुट करने का प्रयास जारी रखेगी। नफरत की राजनीति हारेगी।
इसके साथ ही उन्होंने सवाल किया कि क्या प्रधानमंत्री आज जनसंघ के संस्थापक श्यामा प्रसाद मुखर्जी को भी याद करेंगे। उन्होंने शरद चंद्र बोस की इच्छा के खिलाफ बंगाल के विभाजन का समर्थन किया था। उन्होंने कहा कि बंटवारे की त्रासदी का दुरुपयोग नफरत और पूर्वाग्रह की भावना को भड़काने के लिए नहीं होना चाहिए। सच यह है कि सावरकर ने द्विराष्ट्र का सिद्धांत दिया और जिन्ना ने इसे आगे बढ़ाया। जयराम रमेश ने कहा, 14 अगस्त को विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस के रूप में मनाने के पीछे प्रधानमंत्री की वास्तविक मंशा सबसे दुखद ऐतिहासिक घटनाओं को अपने राजनीतिक लाभ के लिए इस्तेमाल करने की है। लाखों लोग विस्थापित हुए और जाने गई, उनके बलिदान को भुलाया या निरादर नहीं किया जाना चाहिए। कांग्रेस नेता पवन खेड़ा ने कहा, बीजेपी को विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस की जगह पश्चाताप दिवस मनाना चाहिए, वो भी नागपुर से, क्योंकि नागपुर से जुड़ी संस्थाओं ने मुस्लिम लीग से जुगलबंदी की, जिसका नतीजा पाकिस्तान था। कांग्रेस ने बीजेपी का घेराव किया, वहीं बीजेपी ने आज पूरे देश में मौन जुलूस निकाला। पार्टी के अध्यक्ष जेपी नड्डा भी जंतर मंतर पर हुए कार्यक्रम में शामिल हुए। पीएम मोदी ने बंटवारे के दौरान जान गंवाने वालों को श्रद्धांजलि दी। ऐतिहासिक घटनाओं को वोट के लिए कैश करना देश की राजनीति में पहली बार हो रहा है, या ये कहें कि मौजूदा राजनीति का ये सबसे बदसूरत चेहरा है। वहीं आजादी के 75 साल पूरा होने पर देश में सरकार की तरफ से हर घर तिरंगा अभियान चलाया जा रहा है। इस अभियान के तहत सरकार ने लोगों से अपील की है कि 13 से 15 अगस्त के बीच हर घर पर तिरंगा फहराया जाए, लेकिन सत्ता पर काबिज बीजेपी ही राष्ट्रीय ध्वज का अपमान कर रही है। क्या है पूरी खबर, देखते हैं ये रिपोर्ट। बीजेपी सरकार आजादी का 75वां अमृत महोत्सव पर सभी भारतीयों से अपील कर रही है कि सभी अपने घर तिरंगा लगाकर हर घर तिरंगा अभियान को सफल बनाएं। सरकार ने इस अभियान के तहत लोगों से अपील की है कि सभी देशवासी अपने घरों या प्रतिष्ठानों पर 13 से 15 अगस्त तक राष्ट्रीय ध्वज को फहराएं। बीजेपी के नेता जोर शोर से इस अभियान को सफल बनाने में लगे हैं। बीजेपी के कुछ नेता घर घर जाकर लोगों को तिरंगा दे रहे हैं। केसरिया पट्टी नीचे और हरी पट्टी ऊपर नजर आ रही है। इस अभियान से जुड़ी हुई एक तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है। ये तस्वीर इटावा की बताई जा रही है। वायरल हो रही तस्वीर में साफ देखा जा सकता है कि बीजेपी नेता लोगों को उल्टा झंडा दे रहे हैं। इस दौरान नेताजी का पूरा ध्यान कैमरे पर फोटो खिंचवाने में लगा है। किसी का ध्यान उल्टा पकड़े राष्ट्रीय ध्वज पर नहीं जा रहा, जिसमें केसरिया पट्टी नीचे और हरी पट्टी ऊपर नजर आ रही है। इसके बाद ये तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल हो गई, जिसको लेकर लोगों ने बीजेपी से कई सवाल किए हैं। वायरल हो रही तस्वीर को राष्ट्रीय ध्वज के अपमान के तौर पर देखा जा रहा है। लोगों को उल्टा झंडा देते बीजेपी नेताओं की जब तस्वीर वायरल हुई तो समाजवादी पार्टी ने बीजेपी नेताओं को घेर लिया। समाजवादी पार्टी ने कहा कि बीजेपी नेताओं ने राष्ट्रीय ध्वज का अपमान किया है, तिरंगा अभियान के नाम पर कर रहे हैं राष्ट्रीय ध्वज का अपमान। समाजवादी पार्टी ने ट्वीट करते हुए लिखा, भाजपा नेताओं द्वारा लगातार तिरंगे का अपमान किया जा रहा है। उसी क्रम में भाजपा के पूर्व सांसद ने भी उल्टा तिरंगा पकड़कर अपनी नकली राष्ट्रभक्ति का प्रदर्शन किया।
फोटो से देखा जा सकता है कि इन्हें तिरंगे से प्यार नहीं, बल्कि अपने शीर्ष नेताओं की भांति सिर्फ फोटोबाजी का शौक है। तिरंगा अभियान को लेकर बीजेपी कितना भी दिखावा क्यों ना करे, लेकिन विपक्ष लगातार उस पर निशाना साध रहा है। तिरंगा अभियान चलाने वाली बीजेपी ही तिरंगे का अपमान कर रही है। तो इधर बिहार में बीजेपी को मात देने के बाद नीतीश और तेजस्वी नए मंत्रिमंडल का विस्तार कर रहे हैं। नए मंत्रिमंडल पर करीब करीब मोहर लग चुकी है। आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव तेजस्वी की ताजपोशी के वक्त तो मौजूद नहीं थे, लेकिन नए मंत्रियों की शपथ ग्रहण में लालू यादव मौजूद रहेंगे। तो किसके हिस्से में आए कितने मंत्री पद, देखते हैं ये रिपोर्ट। बिहार में नीतीश तेजस्वी की सरकार बन जाना आरजेडी और लालू परिवार के लिए बड़ी खुशखबरी है। तेजस्वी यादव डिप्टी सीएम का ताज पहन चुके हैं और बड़े भाई तेज प्रताप यादव जल्द ही मंत्री बनने वाले हैं। 2017 में nitish kumar से अलग होकर बीजेपी के मिल जाने के बाद आरजेडी सत्ता से बेदखल हो गई थी। इस बीच राष्ट्रीय जनता दल परिवार के लिए एक और बड़ी खुशखबरी है। आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव patna आ रहे हैं। वो 15 अगस्त को patna पहुंच रहे हैं। लालू प्रसाद नीतीश कैबिनेट के विस्तार समारोह में शिरकत करने के लिए patna आ रहे हैं। 16 अगस्त को सरकार के मंत्रिमंडल का पहला विस्तार होने वाला है। इसे लेकर महागठबंधन के सभी दलों की ओर से तैयारी चल रही है। बताया जा रहा है कि बिहार के सत्ता परिवर्तन में लालू यादव की अहम भूमिका है। दिल्ली में रहते हुए लालू यादव ने इसकी जमीन तैयार करने में अहम रोल अदा किया था। इसलिए सभी दलों की ओर से लालू यादव को शपथ ग्रहण समारोह में शिरकत करने के लिए आग्रह किया गया था। खबरों की माने तो विधानसभा अध्यक्ष का पद आरजेडी कोटे में आ सकता है। वैसे अध्यक्ष पद पर कांग्रेस भी दावा कर रही है। आरजेडी के हिस्से अध्यक्ष पद जाने पर कांग्रेस को कैबिनेट में चार सीटें मिल सकती हैं, जिसमें बिहार प्रदेश कांग्रेस कमेटी के प्रमुख मदन मोहन झा, सीएलपी नेता अजीत शर्मा, राजेश शर्मा और शकील अहमद खान शामिल होंगे। आरजेडी को 12 से 15 मंत्री मिलने की संभावना है, जबकि जेडीयू के पास कैबिनेट में 10 से 11 मंत्री शामिल होंगे। आरजेडी से ये नेता बन सकते हैं मंत्री: तेज प्रताप यादव, कुमार सर्वजीत, अख्तरुल इस्लाम शाहीन, आलोक कुमार मेहता, अवध बिहारी चौधरी, ललित यादव, अनीता देवी, जितेंद्र राय, अनिल सहानी, चंद्रशेखर, भाई बीरेंद्र, भारत भूषण मंडल, शाहनवाज, वीना सिंह, राज विजय साहू, सुरेंद्र राम, सुनील सिंह, केदार सिंह, बच्चा पांडे, राहुल तिवारी, कार्तिक कुमार और सौरभ कुमार कैबिनेट में जगह पाने वाले संभावित नेताओं में शामिल हैं। जेडीयू कोटे से इन नेताओं के मंत्री बनने की संभावना है। विजेंद्र प्रसाद यादव, विजय कुमार चौधरी, उपेंद्र कुशवाहा, संजय कुमार झा, लेसी सिंह, सुनील कुमार, जयंत राम, जामा खान और अशोक चौधरी के जेडीयू से मंत्री बनने की प्रबल संभावनाएं हैं। लालू की मौजूदगी बिहार की सियासत में आरजेडी के लिए मजबूती का संदेश लाई है। वहीं भारतीय जनता पार्टी के साथ गठबंधन तोड़ने के जनता दल यूनाइटेड के फैसले ने न केवल बिहार में राजनीतिक समीकरण को बदल दिया, बल्कि patna से लेकर दिल्ली तक के सियासी गलियारों में सरगर्मी तेज है। इस बीच ये चर्चा हो रही है, क्या राज्यसभा के उपसभापति और जेडीयू सांसद हरिवंश अपने पद पर बने रहेंगे या इस्तीफा देंगे? देखते हैं ये रिपोर्ट।
पूर्व राज्यसभा सांसद आरसीपी सिंह के जरिए बीजेपी जेडीयू को झटका देने की तैयारी में थी, लेकिन उससे पहले ही जेडीयू ने एनडीए से अलग होकर बीजेपी को चारों खाने चित्त कर दिया। इसके बाद से बिहार के समीकरण पूरी तरह से बदल चुके हैं। जेडीयू और आरजेडी साथ हैं और बिहार में नई सरकार का गठन भी हो चुका है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने अभी भी हार नहीं मानी है। खबर है कि आरसीपी सिंह का दाव फेल होने के बाद बीजेपी जेडीयू को झटका देने की तैयारी कर रही है। वो राज्यसभा के उपसभापति और जेडीयू सांसद हरिवंश नारायण सिंह पर अपना दाव खेल सकती है। जेडीयू के बीजेपी से अलग होने के बाद ये खबर चर्चा में है कि क्या हरिवंश राज्यसभा के उपसभापति के पद से इस्तीफा देंगे। दरअसल हरिवंश को 8 अगस्त 2018 को राज्यसभा का उपसभापति चुना गया था। उनके नाम का प्रस्ताव बीजेपी ही लेकर आई थी और उन्हें कई दलों ने समर्थन भी दिया था। हालांकि मौजूदा समीकरण को देखते हुए अटकलें हैं कि हरिवंश को लेकर जेडीयू और बीजेपी के बीच टकराव बढ़ गया है। हरिवंश के एक करीबी की माने तो जेडीयू सांसद एक संवैधानिक पद पर हैं और ऐसे पद पर बैठे व्यक्ति का किसी राजनीतिक दल से संबंध नहीं रह जाता है। उन्होंने कहा, उन्हें इस्तीफा क्यों देना चाहिए। इसके बाद से संभावना है कि हरिवंश अपने संवैधानिक पद पर बने रहेंगे। हालांकि उन्होंने कहा कि उनके मन में जेडीयू और nitish kumar को लेकर पूरा सम्मान है। राज्यसभा में उपसभापति एक संवैधानिक पद है। इस पद पर आसीन होने वाले व्यक्ति को इस बात से बिल्कुल भी फर्क नहीं पड़ना चाहिए कि कौन सी पार्टी सत्ता में है और कौन सी नहीं। उन्हें पद से तभी हटाया जा सकता है जब बीजेपी उनके खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाए, लेकिन फिलहाल बीजेपी इससे बचती नजर आ रही है।
फिलहाल तो हरिवंश अपने पद पर बने रहेंगे। वहीं ईवीएम को लेकर विपक्ष एकजुट हो गया है, जो मोदी सरकार के लिए खतरे का अलार्म है। लोकतंत्र में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाली ईवीएम की विश्वसनीयता को लेकर अक्सर सवाल खड़े किए जाते हैं। जब जब चुनाव होते हैं, विपक्षी दल ईवीएम को लेकर कई आरोप लगाते हैं। वहीं अब एक बार फिर कांग्रेस समेत 11 विपक्षी दलों ने एक सुर में आवाज उठाते हुए ईवीएम के दुरुपयोग के खिलाफ लड़ने का संकल्प लिया है।
ईवीएम में बटन चाहे कोई भी दबाओ, लेकिन पर्ची बीजेपी के नाम की निकलती है। ये आरोप लगाकर विपक्षी दल अक्सर मोदी सरकार के साथ साथ ईवीएम पर भी सवाल खड़े करते हैं और ये मांग करते हैं कि वोटिंग प्रक्रिया को मशीन की बजाय बैलेट पेपर से कराया जाना चाहिए। वहीं इस मांग को लेकर कई बार सुप्रीम कोर्ट का भी दरवाजा खटखटाया गया है, लेकिन कोई हल निकलता नजर नहीं आया। वहीं अब विपक्ष ने एकजुटता दिखाते हुए ईवीएम के दुरुपयोग के खिलाफ लड़ने का संकल्प लिया। कांग्रेस समेत ग्यारह विपक्षी दलों का कहना है कि ये भारत के लोकतंत्र के लिए सबसे गंभीर चुनौती है। दरअसल विपक्षी दलों ने एक बैठक की। मीटिंग में भारत के चुनावी लोकतंत्र के समक्ष तीन एम यानी मशीन, मनी और मीडिया की चुनौती पर चर्चा और विमर्श किया गया और सर्वसम्मति से तीन प्रस्तावों को पारित किया गया। पहला प्रस्ताव ईवीएम और वीवीपैट की गिनती पर था। इस पर विपक्षी दलों ने कहा कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन को टेम्पर प्रूफ नहीं माना जा सकता है। दूसरे प्रस्ताव में पार्टियों ने कहा कि भारी धनबल और उससे पैदा हुआ आपराधिक बाहुबल भारत के चुनावों की अखंडता को नष्ट कर रहा है। जिन दलों ने एक साथ सरकार के खिलाफ आवाज उठाई उनमें माकपा, सपा, बसपा, भाकपा, राकांपा, राजद, रालोद, तेलंगाना राष्ट्र समिति, वेलफेयर पार्टी और स्वराज इंडिया शामिल हैं।
अब ईवीएम के खिलाफ 11 दल एक साथ आ गए हैं और जोरदार हुंकार भर रहे हैं, जिससे सरकार की मुश्किलें बढ़नी तय हैं। अब देखना होगा कि केंद्र इस पर क्या फैसला लेती है।
क्या ईवीएम पर विपक्ष की लड़ाई अपने अंजाम तक पहुंचेगी? फिलहाल ये बड़ा सवाल है। इधर पश्चिम बंगाल में इन दिनों जांच एजेंसियां कुछ ज्यादा ही एक्टिव हैं और बीजेपी और सत्ताधारी टीएमसी दोनों के बीच आरोप प्रत्यारोप का दौर जारी है। जहां ईडी एक्टिव हुई तो राज्य सरकार ने सीआईडी को एक्टिव कर दिया, यानी राज्य में इस वक्त सियासी घमासान छिड़ा हुआ है। अब इस बीच टीएमसी सांसद का ऐसा बयान आया है जिसके कई मायने निकाले जा रहे हैं। क्या है बयान, देखते हैं इस रिपोर्ट में।
टीएमसी और बीजेपी के बीच अक्सर ही जुबानी जंग छिड़ी रहती है, लेकिन इस समय ये लड़ाई कुछ ज्यादा ही तेज हो गई है। कारण है पश्चिम बंगाल में एक्टिव हुई केंद्रीय जांच एजेंसियां। हालांकि इसके जवाब में राज्य सरकार ने सीआईडी को एक्टिव कर दिया और सीआईडी की जांच में भी कई बड़े खुलासे हुए। लेकिन पार्थ चटर्जी पर जिस तरह से भ्रष्टाचार का आरोप लगा और ममता सरकार घिरती नजर आई, तो टीएमसी ने पार्थ चटर्जी से पल्ला झाड़ लिया, उनसे मंत्री पद छीन लिया और पार्टी से निष्कासित कर दिया। लेकिन अब ईडी के बाद सीबीआई ने टीएमसी के दिग्गज नेता अनुब्रत मंडल को गिरफ्तार किया। ऐसे में अब टीएमसी का गुस्सा केंद्र सरकार के खिलाफ फूट पड़ा है। विपक्ष का मानना है कि जांच एजेंसियां केंद्र के इशारे पर काम करती हैं। अब जहां पश्चिम बंगाल में सत्ताधारी टीएमसी के नेताओं के भ्रष्टाचार से जुड़े मामलों को लेकर बीजेपी हमलावर है, तो वहीं दूसरी तरफ टीएमसी लीडर्स बीजेपी पर आरोप लगा रहे हैं कि पार्टी सुप्रीमो mamata banerjee और उनके उत्तराधिकारी अभिषेक बनर्जी को बदनाम करने के कोशिश हो रही है। टीएमसी विधायक असित मजूमदार ने कहा कि अगर कोई mamata banerjee और अभिषेक बनर्जी को बदनाम करने की कोशिश करेगा तो उसे छोड़ा नहीं जाएगा। अब भले ही मजूमदार ने नाम तो नहीं लिए, लेकिन साफ तौर पर उनका इशारा बीजेपी की ही तरफ था, क्योंकि जब पशु तस्करी घोटाले के सिलसिले में अनुब्रत मंडल की गिरफ्तारी हुई थी तो बीजेपी ने mamata banerjee के कार्यकाल में भ्रष्टाचार के गंभीर आरोप लगाए गए। टीएमसी नेताओं की गिरफ्तारी पर बीजेपी नेताओं ने मिठाइयां बांटी और ड्रम्स भी बजाए। इतना ही नहीं, चोर चोर के नारे भी लगाए थे, जिसके बाद से टीएमसी बौखला गई है और उन्होंने धमकी भी दी है। टीएमसी सांसद कल्याण बनर्जी ने कहा कि मुझे लगता है कि अब बदले का जवाब बदला लेकर ही दिया जाना चाहिए। ऐसे में देखना होगा कि बीजेपी से बदला लेने के लिए टीएमसी क्या कदम उठाती है।
बुलेटिन के आखिर में बात बिजली दरों में होने वाले बदलाव की। देश में जहां एक तरफ पेट्रोल डीजल की कीमतों ने लोगों के बजट में आग लगा रखी है, तो वहीं जनता को बिजली का झटका भी लगने वाला है, क्योंकि मोदी सरकार बिजली दरों को लेकर ऐसा प्लान तैयार कर रही है जिससे हर महीने बिल अलग-अलग आएगा, यानी कि महीने की पहली तारीख को लोगों को करंट लगना तय है। तो क्या है सरकार का प्लान, देखते हैं इस रिपोर्ट में। जब से मोदी सरकार ने हर रोज तेल की कीमतों को बदलने का फैसला किया है, तब से लोगों पर महंगाई का बोझ बढ़ गया है। लोगों ने सरकार के फैसले का विरोध भी किया, बावजूद इसके कदम पीछे नहीं खींचे गए। वहीं अब केंद्र सरकार बिजली की दरों को भी तेल की कीमतों की तर्ज पर बदलने जा रही है।
अंतर बस इतना होगा कि डीजल पेट्रोल की दरों में रोजाना बदलाव होता है, जबकि बिजली की दरों में बदलाव हर महीने होगा। दरअसल विद्युत उत्पादन गृहों में इस्तेमाल होने वाले ईंधन जैसे कोयला, तेल और गैस आदि की कीमतों के आधार पर बिजली दरें तय की जाएंगी। इसकी वसूली उपभोक्ताओं से की जाएगी। इस नए प्रावधान के अगले साल की शुरुआत से प्रभावी होने की संभावना है। केंद्रीय विद्युत मंत्रालय ने विद्युत अधिनियम 2003 की धारा 176 के तहत 2005 में पहली बार विनियम बनाए थे। अब इसमें संशोधन की तैयारी है। इसके लिए विद्युत विनियम 2022 का मसौदा जारी कर दिया गया है। दरअसल संसद के मानसून सत्र में विद्युत विधेयक 2022 के पारित न हो पाने की वजह से सरकार ने विनियमों में संशोधन के जरिए इसके प्रावधानों को लागू करने की दिशा में कदम बढ़ाया है। केंद्रीय विद्युत मंत्रालय की ओर से सभी राज्यों समेत अन्य संबंधित इकाइयों को मसौदा भेजकर 11 सितंबर तक सुझाव मांगे हैं। 11 सितंबर के बाद विनियमन को अंतिम रूप देकर अधिसूचना जारी की जाएगी। अधिसूचना जारी होने के 90 दिन बाद ये व्यवस्था लागू हो जाएगी। अभी जो व्यवस्था लागू है उसके अनुसार कंपनियां 25-25 साल का पीपीए करती हैं। इसमें ईंधन की लागत बढ़ने पर उसकी वसूली का कोई प्रावधान नहीं है, लेकिन अब सरकार इसे बदलने जा रही है। यानी कि अब हर महीने बिजली की दरों में बदलाव होगा, जिसका असर सीधा आम आदमी की जेब पर होगा। तो आज इस बुलेटिन में बस इतना ही। देखते रहिए db live. नमस्कार।